चाइनीज बहु चाइनीज बहु हमारी याद तो है ना आपको? भूले दू नहीं न? हाँ भई, थोड़े देर में ही सही, लेकिन चाइनीज बहु की कहानी आही गई क्या हो रहा है ये देश में? चाइना ने तो आतांकी मचा रखा है अरे क्या हो पोस्ता रहता है? भूल मत, तेरी ससुराल चाइना की ही है माँ पर ये देखना, लड़ाई जगडे, ये बिमारी, उपर से ये देश कितना चालाग है अंदर न जाने क्या-क्या करता रहता है? तब ये अंदर सी बहु की चिलाने की आवाज आती है माची यह दिखिये, यह रूस ने यूकरेन की हालत क्या करदी है उपर से चाइना में दructor लोगजाएं लग किया है माची अब क्या किया जाए अर तोfa तुम लगों को क्या परिशानी हो रही है, मैं तो यही नई समझ पा रही हूं वो क्या है न माउउड लोग चाइना जाने के सोच रहे थे सांगसु के भाई की शादी है तो क्या अरे कौन सा उन लोगो के यहां भाई घोड़ी चड़ता है जो बहन काजल लगा कर नेग लेगी माजी उसकी आखे बहुत चटी चटी है उसमें याद तो फुटली रह सकती है यह काजो साले की पुतली निकाल कर काजल लगा दो अंधा कहीं का क्या क्या बोले तो मेरे भाई के बार में अरे नहीं नहीं बहु वो तो बोल रहा था के तुझे नेग मिल जाएगा है दैन है ना तो उसकी नाइ नाइ माझी मंसाब सामज थी ये मेरे भाई का मसाद बना दुरní है खितना शीटा हे मेरे भाई बहु तिपकली जैसा नही नही बहु सीदा गाय जैसा होता है जाऊंगी तब एक पड़ो से ना जाती है अरे नहीं नहीं बहु तू कहीं ना जा हम लोगों का मन कैसे लगेगा तेरे बिना ले बहु तेरे भाई के लिए ये शौल रख ले हमारी तरफ से गिफ्ट कर देना हाई रे सब कितने अच्छे हैं मेरी चाइनिस बहु को कितने प्यार से तुम लोगों ने एकसेप्ट कर लिया सच मैं बड़ी भागिशाली हूँ मैं कैसी बात कर रही है ये तो हम लोगों के देश की एक खुबसूर्ती है कि हर किसी को दिल से अपना लेते हैं बस वो भी दिल से हमें कैसी बात कर रही है अंठी जी मेरी लिए आप सब सासुमा जैसी ही है मुझे भारत बहुत अच्छा लगता है ये सबसे अच्छा डीश है मेरो भारत महान वैसे भी लड़के की शादी जहां होती है वो तो वहीं की हो जाती है ना जी तेरे बहुत सही पोल रही है आरत तो होती ही पानी की तरह है जो जहां जैसे रखे बैसे ही शेप ले लेती है आंटी जी ये थोरस ज्यादा हो गया समझ नहीं आया नो प्रब्लम मैं चाय बना कर लाती हूं फिर क्या वो दिन भी आ जाता है जब बेटे बहु को चायना जाना पड़ता है वहां जाकर बहु का भाई कहता है हू मिर्बान आ गए मिर्बान आ गए मनसा आपको बोला कि सब हिंडी में बर्ट करेंगे नहीं तो बिन नराज नराज हो जाएगी ठांक्स बॉई हिंडी मेरी भावशो है आप मुझे उससे में बर्ट करना अच्छा लगता है आपने जीचाची से मिलो सबी पहु को अंदर लेकर चले जाते हैं लेकिन सांग्सु का पती वो तो बेचारा चाइना के ससुराल की आंगन में अकेला खड़ा रहता है काफी देर तक जब कोई उसे नहीं पूछता तो वो मा को घर पर फोन करता है आ बिटा पहुच गया है ना किशल मंगल आ मा लेकिन सांग्सु पता नहीं का है वो तो अंदर गई है तब से बाहर आई नहीं अरे कैसे बात कर रहा है तो तू अंदर चला जा तू बाहर क्यों है अरे दामाद है तू मा का उन लोगों ने तुझे बिठाया चाई पानी कुछ नहीं पूछा नहीं ना मा तभी सामने से संग्सु आती है ठियो आप अभी तक ठिया नहीं हुए और ये बाग लेकर क्यों कमर से पार आई इसे वाई रख देटी कमरा कौन सा कमरा अरे क्यासी बात कर रही हो जब से तुम अंदर गई हो मैं बाहर ही तो कड़ाऊ बहु को बहु को बहुत हैरानी होती है और गुस्सा भी आता है तभी उसका भाई और मा आ जाते है और इसेंग्शु अंदर ख्वाना लग गया है फाले ये बटाओ कि मेरे पटी को किसे ने खाना या पानी क्यों नहीं पूछा वो भारत से सुसुराल पहली पर आया है वो भी मेरे कहने पर उनके इंसब क्यों नहीं की देख पीटी तुने जबरदस्टी जिड में शादी की थी तो हम लोगों नहीं कर दी लेकिन आप तुम ये शोचो पूरी चाइना में मैं इस इंजिन को अपना डामाड बटाओं शो शोरी हाँ संक्सू और तुम भी चुप रहना नहीं तो वो लोग मेरी शादी तोड़ देंगे ऐसी बात है कोई बात नहीं मैं बाहर होटल में रह लेता हूँ तुम वही करो जो ये लोग चाते हैं कैसी बात कर रहे हो शादी के बात पटी जैशा भी हो जो भी हो पटी होता है वैसे भी तुमारे पूरे परिवार ने सब ने बिना सोचे मेरे साथ दिया मुझे अकसप्ट किया और प्यार किया मैं अपने डीश में आपको अखिला कैसे छोच सती हूँ ये हिंडी फिल्म का ड्रामा बर्न करो मैं आप ये बर्दाश्ट ने करूँगी छुप चाप अंदर चलो नहीं तो ये शादी वादी यहीं खतम करके इसे अखिला ही इंजा जाना पड़ेगा हाई वाल्टेज ड्रामा होने के बाद से ही सारा माहल खराब हो जाता है कि तभी एक लड़की आती है मैंने सारव इंतिजाम कर दिया है सांग्सु की शादी का मानदब फर सो लग जाएगा थाप ठक इसके पती को कमरे में बंद कर देते हैं सभी सांग्सु की पती का हाथ बांद कर उसे कमरे में बंद कर देते हैं ये खेर खानु जी है हुद लोग मेरे पटे के शादी शाद नहीं कर सकते है मैं किसी से शादी नहीं करूँगी ये साफ बाट है पहले मैं अपसे शादी करूँ फिर ठेरी भी शादी करवादूँगा सब किस तैह हो जाता है भाई की शादी हो जाती है फिर वो दिन भी आ जाता है जब सांगसु की शादी वो लोग जबरदस्ती करने के लिए उसे मंडप ली जाती है ऐसा मत करो, यह मेरे बीवी है मैं किसी से शादी नहीं करूँगी कैसा नहीं करेगी शादी, शादी ठोटी रब बाप भी करेगा मैं करूँगा, मैं करूँगा शादी, प्लेईस, खोई मेरे शादी, किसी अच्छा औरत से करवाद है चाप, बल्खुल चाप फिर मा सांगसु और उसकी पती से कहती है तुम लोगों का पच्चा मेरी खैड में है अगर तुम लोगों ने कोई भी होश्यारी की, तो मैं इस बच्चे को मार दूँगे दोनों मा का रूप देकर हैरान हो जाते हैं बच्चे के खातिर दोनों शाद हो जाते हैं और शादी की रस में शुरू हो जाती है पलिस सभी को गिरफदार कर लेती है बेटी के बच्चे को मारने की धमकी तो कोई चुडाल ही दे सकती है अरे तो ये चुडाल ही तो है ये सही बोल रहे हैं ये और और किसी चुडाल से खाम नहीं है तब ही उन लोगों का बच्चा भी आकर सांगसु के गले लग जाता है मा तु सही समय पर आ गए लेकिन तुझे कैसे पता चला कि यहां ये सब हो रहा है बेटा ये चाइनीज लोग ना इन लोगों पर मुझे भरोसा नहीं था इसलिए मैंने तेरे फोन को हमेशा के लिए मेरे फोन से अटेच कर दिया था जिससे तेरे आस पास होने वाली सारी बात मैं सुनती रहूं उस दिन भी मेरी तेरी बात हो रही थी तो तेरा फोन आन था मैं साब समझ गई थी मुझे माफ करदा नहीं बुगल नहीं चलिए माजी इंदिया वापस चिलते हैं आज की बात में यह कभी नहीं आऊंगी यो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइबर करें और भी न्यू वीडियो डिखने के लिए ठेंक यू दन्यावाई